नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं दिनेश कुमार और आपके लिए एक बार एक सबसे कहा जाता है कि सबसे hard topic reasoning mental ability में ब्लड रक्त संबंध blood relation होता है। लेकिन हम आपको आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहेंगे कि कि blood relation को सोल्व करने का एक ट्रिक होती है, एक तरीका होता है। अगर उस तरीके से आपको क्वेश्चन को सोल्व करते हैं तो यह बहुत ही आसानी से सोल्व हो जाते हैं। इसमें कोई दिमाग खपाने की ज़रूरत नहीं होती है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हम अगर किसी ने अगर आपने हमारा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं इसी से। <clears throat> आपको वीडियो को क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले कुछ रूल्स बता देता हूं ताकि आपको क्वेश्चन सोल्व करने में आसानी होगी। blood relation में स्टेज फोर्थ स्टेज होती है। जनरेशन की बात करें, चार जनरेशनों में blood relation को बांटा गया है। blood relation में फर्स्ट जनरेशन में दादा दादी, नाना नानी, ये ऊपर के बुजुर्ग संबंध आते हैं। सेकंड जनरेशन में पिता हुआ, माता हुए, चाचा चाची, बुआ, ये सब आते हैं। जबकि फर्स्ट जनरेशन थर्ड जनरेशन में आप, हम, भाई बहन, साला साली, ये सब आते हैं। फोर्थ जनरेशन में अपने भी बेटे आ जाते हैं। तो blood relation में देखो कि इधर ऊपर दादा दादी आएंगे फर्स्ट जनरेशन में, सेकंड जनरेशन में पिताजी आ जाएंगे, फिर बेटा आ जाएगा और उसका भी बेटा, बेटे का भी क्या हो जाएगा, बेटे का भी बेटा। तो इस प्रकार से जनरेशनों को डिवाइड किया है ताकि हम क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर पाए। तो आपको ये ध्यान रखना है कि यह फर्स्ट जनरेशन में आएगा, ये सेकंड जनरेशन में आएगा, ये थर्ड जनरेशन में और ये फोर्थ जनरेशन में आएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं। क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले आपको कुछ रूल बता देते हैं कि आपको अगर मान लो क्वेश्चन में दिया है कि ए ए बी की पत्नी है, ए बी की पत्नी है, पहला है अपना ए बी की पत्नी है। अगर ये दिया है तो इसका मतलब अगर इसको कैसे शो करेंगे, हम अपना एक डायग्राम बनाएंगे तो उसमें कैसे शो करेंगे, तो कैसे शो करेंगे, ए बी की पत्नी है तो बी पति पत्नी के लिए अपन कैसा डायग्राम बनाएंगे, ऐसा। आपको पता चल गया कैसे बनाना है, ऐसे। एक और बात ध्यान रखनी है, blood relation के क्वेश्चनों को सोल्व करने से पहले हम आपको बता दें कि इसमें खुद का कोई अनुमान नहीं लगाना है, क्वेश्चन में जैसा कहा है वैसा बताना है। क्वेश्चन में जैसे कहा है वैसा ही अपन को डायग्राम बनाना है। ए बी की पत्नी है तो बताओ अब पत्नी कौन हुआ, पति कौन हुआ। ए बी की पत्नी है तो ए पत्नी है बी की, ए बी की पत्नी है तो बी क्या हुआ, पति। तो अगर पुल्लिंग है, अगर मेल है तो उसको प्लस लगा देंगे, मेल है तो प्लस लगा देंगे, और स्त्रीलिंग है या महिला है, फीमेल है तो उसको माइनस से डिनोट कर देंगे। तो इस डायग्राम से पता चलता है कि ए बी की पत्नी है, क्योंकि पति ये है और पत्नी ये है, पता चल गया। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगर क्वेश्चन में हमें दिया जाए कि ए बी का भाई है, दूसरा क्वेश्चन आपने, अगर मान लो ए बी का भाई है, ए बी का भाई है, अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए ए बी का भाई है तो अपन को क्या करना है, भाई भाई का सेम जनरेशन का क्वेश्चन सेम बनाएंगे। सेम जनरेशन मतलब ऐसे कैसे लाइन खींचेंगे कि सेम जनरेशन है। ए इधर लिखेंगे, बी लिख दिया। अब ए भाई है बी का, ए भाई है बी का, तो किसके बारे में बता दिया, किसका अपन को किसका पता है कि कौन पुल्लिंग है कौन स्त्रीलिंग है, केवल ए का पता है कि ए भाई है बी का, ए भाई है बी का, तो ये प्लस लगा देंगे इसके ऊपर। लेकिन इसके बारे में हमें कुछ भी नहीं बताया तो हम आगे से अब खुद अनुमान नहीं लगाएंगे कि ये बहन है या इसका भाई होगा। ठीक है, तो आपको ऐसे लगाना है। अगर क्वेश्चन में दिया जाए ए पिता है, ए बी का पिता है, ए बी का पिता है, तो ए पिता है, है ना, ए बी का पिता है, तो ए को लिखना है ऊपर, और पिता है तो हमेशा पुल्लिंग होगा, और बी का है तो बी को नीचे लिखेंगे, बी को क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे। अगर मान लो क्वेश्चन होता कि ए, अभी देखते हैं, ए बी का पुत्र है, तो ए बी का पुत्र है तो क्या होगा, ए बी का बी ऊपर आ जाएगा, पुत्र है तो ए, पुत्र है तो प्लस और पिता भी प्लस। यहां पर पता नहीं है हमें ए बी का पिता है, अब ये पिता ये बी स्त्रीलिंग भी हो सकता है पुल्लिंग भी हो सकता है, तो आपको कुछ ये रूल पता होने चाहिए। अगर ये पता है तो आप क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर पाएंगे। तो वापस से देख लेते हैं हम इनको कि अगर क्वेश्चन में दिया है सेम जनरेशन सेम क्वेश्चन बनेगा, सेम जनरेशन में सेम डायग्राम बनाना है, सीधा बनाना है लाइन से, ये पति पत्नी के लिए बनाना है। अगर ए बी की पत्नी है तो ये समझ जाना ये ए पत्नी है बी की, तो ए माइनस और बी प्लस, ए पत्नी और बी पति। ए बी का भाई है तो ए प्लस है, बी का अपन को पता नहीं है। ए बी का पिता है तो ए पिता है बी का, बी पुत्री भी हो सकती है, यहां पर अपन को पता नहीं है। अगर क्वेश्चन में दिया जाए ए बी का पुत्र है तो ए बी का पुत्र है तो पुत्र तो प्लस होगा और पिता है, ए बी का पुत्र है तो ए माता भी हो सकती है दोस्तों, ए माता भी हो सकते हैं, तो खुद खुद का अनुमान नहीं लगाना है क्वेश्चन में। तो हम देखते हैं आगे क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। अब पहला क्वेश्चन, हमें blood relation के क्वेश्चनों को तीन टाइप में डिवाइड किया है। आज हम दो टाइप के बारे में बात करते हैं। दो टाइप के क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में blood relation से क्वेश्चन जरूर आता है और दो या तीन नंबर का क्वेश्चन आता है और आप उसे अपने हाथ से ना छोड़ें, इसलिए हमें इस ट्रिक के माध्यम से इस reasoning को बेहतर आसान सोल्व करा के आपको उस दो नंबर को पक्का करवा रहे हैं। तो देखिए, एक फोटो की ओर इशारा करते हुए, एक फोटो की ओर इशारा करते हुए राकेश ने कहा। अब राकेश कह रहा है, मान लो ये राकेश है, ठीक है, ए फोटो की ओर इशारा करते हुए राकेश ने कहा है मेरे दादा, ये मेरे दादा के एकमात्र पुत्र की पुत्री हैं। कोई फोटो है, जैसे मान लो ये फोटो है, तो ये मेरे दादा, इनके दादाजी हैं, ये दादा, ये मेरे दादा के एकमात्र, दादा के एकमात्र पुत्र की पुत्री, तो पुत्र और की नीचे देखो डायग्राम नीचे बनेगा, ये पुत्र दादा है, दादा का पुत्र मतलब इसके पिताजी और उनका भी पुत्र, ये पुत्र है खुद।
और क्या बोला, एकमात्र पुत्र की पुत्री है, तो ये पुत्री है दोस्तों, पुत्री है माइनस। तो अब बताना है कि दादा का, इसका दादा है, देखो राकेश के दादा, दादा के पुत्र मतलब उनके पिताजी और उनके पिताजी की पुत्री, मतलब उनका क्या संबंध है, उनका संबंध है राकेश की क्या लगी, ये बहन लगी। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा अपना, ए आंसर हो जाएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन सोल्व करते हैं। एक लड़के की ओर इशारा करते हुए श्रीमती मीरा कहती हैं, एक लड़के की ओर इशारा करते हुए श्रीमती मीरा कहती हैं, सेम क्वेश्चन, जैसे मान लो मीरा ये है और एक लड़के की ओर इशारा करते हुए, जैसे मान लो ये लड़का है, लड़का है, अब इशारा करते हुए मीरा कहती है कि वह मेरे दादा की इकलौती संतान का इकलौता पुत्र है। तो मीरा का दादाजी और उसका इकलौती संतान मतलब उनके पिताजी, इकलौती संतान तो क्या लगे उनके पिताजी की इकलौती, की इकलौती, इकलौता पुत्र है, तो ये पुत्र है लड़का, तो ये क्या संबंध है इनका, ये संबंध है इनका, ये मीरा का क्या लगा, भाई लगा। तो आंसर देखो क्वेश्चन में चाचा, पिताजी और भाई, तो आंसर क्या हो गया, सी आंसर हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार से हम टाइप नंबर सेकंड पे बात करते हैं। ये टाइप नंबर वन हो गया अपना। टाइप नंबर वन में देखा आपने कि, कितने आसानी से निकाले। अगर आपने उन गिने चुने चार रूल्स को आपने देख लिया तो आपका क्वेश्चन आराम से सोल्व हो जाएगा कि किसको प्लस करना है, किसको माइनस करना है, कौन किसके रिलेशन में कितने ऊपर लिखना है, किसको नीचे लिखना है। ठीक है, तो क्वेश्चन लिखने हैं second type number second third question, C B की पत्नी है। देखो ये सी है, सी बी की पत्नी है, तो ये पत्नी है, ये बी है, पत्नी का संबंध ऐसे बताना है आपको, सी बी की पत्नी है, प्लस आ जाएगा पति में। <clears throat> आगे देखो ई सी का पुत्र है, तो पुत्र का संबंध क्या है, नीचे दिखाएंगे अपन, पुत्र को कैसे लिखेंगे, नीचे लिखेंगे। सी ई सी का पुत्र है तो ये ई पुत्र है तो ये प्लस, ठीक है। ए बी का भाई है, अब ये दोनों भाई बहन भाई हैं, ए बी का भाई है तो ये भाई हो गया ए का, ये भाई है, ए बी का भाई है तो ये भाई भाई हो गया, ये इनकी पत्नी है तो ये भाभी जी हो गए इनके। तो आगे देखते हैं आगे <clears throat> और डी का पिता है, तो डी का पिता भी है ये, ये डी का पिता है, ठीक है। तो बताना है आपको ई और डी का क्या संबंध है, ई और डी का क्या संबंध है। तो देख लो, ये ई इनकी पुत्री है, ये मम्मी हो गई इनकी, ये पापा और पापा के भाई चाचा और चाचा का पुत्र, तो चचेरा भाई हो गया ये। आपको क्वेश्चन के आंसर जरूर देखने हैं, क्योंकि अगर देखो यहां पर अपन ने भाई लिख दिया तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये चचेरा भाई हैं। क्या है? चचेरा भाई हैं। इसमें माता, बहन, भाई, अगर भाई पे देख लिया आपने और क्वेश्चन को लगा दिया तो गलत हो जाएगा। तो आपको पूरा क्वेश्चन देखना है, तो चचेरा भाई आंसर आएगा, चचेरा भाई आंसर आएगा। तो आपको क्वेश्चन देखो समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। पी टी का पिता है, ये पी टी का पिता है, तो ऊपर पी आ जाएगा, पिताजी ऊपर आएंगे, टी नीचे आएगा। पिताजी पी टी के पिता हैं, टी बी की पुत्री हैं, टी बी की पुत्री हैं, ये पुत्री हैं किसकी? बी की, बी की पुत्री हैं ये। अब इनके पुत्र टी है और बी की पुत्री है, तो ये पिताजी हैं, तो ये दोनों पति पत्नी हो गए, हो गए ना, ये पति पत्नी हो गए, तो ये क्या हो गया? ये महिला है, ये पति है तो ये पत्नी होगी, महिला है। तो आगे समझते हैं, एम के का, एम के की पुत्री है, एम के की पुत्री है और ए, एम के की पुत्री है, एम के की पुत्री है। तो अभी इसका आगे देखते हैं। सॉरी दोस्तों, यहां पर होगा एम, तो ये भी एम हो जाएगा, और एम के की पुत्री है, तो ये पुत्री के की है, तो ये के, ये पिताजी हैं इनके। अब क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन क्या पूछा है? पी का के से क्या संबंध है, तो पी का के से क्या संबंध है, तो पी का संबंध बताना है आपको। अगर क्वेश्चन देखो, ऑप्शन में देखो, पिताजी, ससुर, भाई और दामाद। यहां पर ससुर, देखो ससुर भी हैं, के ससुर है पी का, लेकिन आपको पी का संबंध बताना है। किसका संबंध बताना है? पी का। तो उसके हिसाब से उन, वह क्या लगा? के का, तो के का क्या संबंध है उनसे? वह दामाद हैं, तो आंसर दामाद होगा ना कि ससुर। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। तो ये हमने blood relation के दो टाइप देखे। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा।